The vision chemistry वाले चैनल पर सभी प्यारे विद्यार्थियों को प्यारा प्यारा सा good morning, good afternoon, good evening लाल, ध्यान रखिए लाल। Very very important selected questions आप तक पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है HN unique the vision chemistry वाले चैनल की तरफ से। सभी लोग ध्यान रखिएगा लाल, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पेपर कलम लेके बैठिए। जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं, एग्जाम्स आप लोगों के करीब आ चुके हैं, इसलिए सीरियस रहिए। सभी लोग अपने अपनी पढ़ाई पर फोकस कीजिए, क्योंकि इंटर पास होने के बाद ही आप जो है रियल लाइफ जिएंगे, कहने मतलब कि कंपटीशन के क्षेत्र में उतरेंगे। इसलिए सीरियस होके इंटर पर फोकस कीजिए, जिससे आप आगे की आगे की जितनी भी प्रिपरेशन है आप लोग कर सकें। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं HN unique the vision chemistry channel की तरफ से। तो हम लोग यहाँ पर लाल अमोनिया पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोगों ने काफ़ी कुछ यहाँ पर पढ़ा था, तो आप लोगों ने कंप्लीट भी कर लिया होगा। तो अमोनिया की इसकी मेथड ऑफ प्रिपरेशन से आप लोगों को बताया गया था, कंप्लीट कर लिया था आप लोगों ने, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आई थी लाल। यहाँ पर अमोनिया से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, जैसे कि अमोनिया की आपका जैसे कि अमोनिया गैस होती है, कंफर्म है आपके आपके सिलेबस में एक प्रकार से बेसिक नेचर में यही एक अमोनिया ही आपके मीन्स प्रेजेंट होता है, लेकिन अदर जितने भी कंपाउंड्स होते हैं उसमें बेसिक नेचर के साथ नहीं, एसिडिक नेचर मीन्स या न्यूट्रल होते हैं। बट अमोनिया जो होता है लाल, ये आपका बेसिक नेचर का होता है, मतलब कि क्षारीय नेचर का होता है। और क्षारीय नेचर क्यों होता है ये भी आपको बताया गया था। लेकिन कभी-कभी एग्जामिनेशन बोर्ड पेपर में ये आता है कि ये, ये किस आयन के प्रेजेंटेशन की वजह से ऐसा होता है, मतलब या इसमें कौन सा ऐसा एक आयन पाया जाता है जिसकी वजह से बेसिक नेचर शो करता है। और जो कि हमको पता है कि लुईस ने ये चीज़ नहीं बताया था, लुईस ने ये बात नहीं बताई थी कि हाँ, लुईस ने ये चीज़ बताया था कि बेसिक नेचर का होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसमें लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। बट ये कॉन्सेप्ट, लेकिन ये कॉन्सेप्ट उनका नहीं था। किसका? स्वांटे आर्हेनियस का। स्वांटे आर्हेनियस का कॉन्सेप्ट क्या था? उन्होंने ये बताया था कि मतलब कि जिसमें O H ion means hydroxyl ion जो प्रेजेंट होता है वो आपका क्या होता है, क्षारीय नेचर का होता है। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पुटअप करे कि ऐसा मतलब कि कंडीशंस क्या, अमोनियम आयन, जैसे कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला,
N H N H four O H.
हाँ Furqan बेटा बताओ लाल, अमोनियम हाइड्रोक्साइड
NH4OH का होल ट्वाइस।
हाँ क्या होता है लाल,
NH4 का whole twice OH.
NH4OH है ना, इसको reversible form, forward and backward.
Back
हाँ अभी आ, किसी ने क्वेश्चन पुटअप किया, मतलब कि आंसर दिया NH4OH का होल ट्वाइस, ऐसा नहीं होगा बेटा, NH4 पर ओनली वन ही चार्ज प्रेजेंट होता है, और जब किसी पर एक चार्ज होता है तो उसके साथ वाला भी एक ही चार्ज हम लोग इंडिकेट करते हैं।
का होल
अगर यहाँ पर क्या होता है, इस पर आपके प्लस के टू होते तब इसको हम क्या लिख बोलते हैं, किस फॉर्म में लिखते हैं, OH का होल ट्वाइस, है ना।
होल
इस पर थ्री चार्ज होता तो हम लिखते हैं, है ना।
राइट।
तो ये depend of cations number, but यहाँ पर क्या है, केटायंस का वन चार्ज, तो कंफर्मेशन हो गया, क्लियर। तो यहाँ पर ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड और ये चीज, ये साइन आप लोगों को पता ही है, कौन सी साइन जाएगी, रिवर्सिबल एंड रिवर्सिबल साइन बोलते हैं, मतलब forward and backward, forward and backward reaction that is reversible reaction and means two directional reaction that is reversible and one directional reaction that is irreversible. अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया जब एक ही दिशा में होती है और दो दिशा में होने वाली अभिक्रिया उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहलाती है, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हैं क्या, रिवर्सिबल रिएक्शन, मतलब फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड। तो फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड जब हम क्या करते हैं, किसी अमोनियम हाइड्रोक्साइड के यहाँ पर डिसोसिएशन करते हैं, डिसोसिएशन मतलब बोले तो लाल इसको हम वियोजित करते हैं। वियोजित करने मतलब कि ये अपने ये आयनाइजेशन होता है, आयनाइजेशन का मतलब ये दो आयनों में रिलीज हो जाएंगे, मतलब कि एक हो जाएगा बेटा यहाँ पर क्या एन एच फोर प्लस और दूसरा क्या हो जाएगा O H minus, hydroxyl ion. लेकिन इससे पहले क्या रहा होगा N H three plus H two. आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ना बेटा, मतलब जाएगा लाल क्या एन एच थ्री और प्लस एच टू ओ, तो क्या बना रहा लाल प्रोडक्ट यहाँ पर N H four O H, यही तो बन रहा लाल। लेकिन ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना, फिर इसका क्या किया हमने, आयनाइजेशन किया गया, मतलब इसको डिसोसिएशन किया गया, तो ये देखो कौन सा आयन दे रहा है, हाइड्रोक्सिल आयन। तो हाइड्रोक्सिल आयन ये कॉन्सेप्ट किसने बताया था, लुईस ने नहीं बताया था, ये स्वांटे आर्हेनियस ने बताया था। स्वांटे आर्हेनियस का कॉन्सेप्ट और लुईस के कॉन्सेप्ट में डिफरेंस क्या है, स्वांटे आर्हेनियस के कॉन्सेप्ट में और लुईस के कॉन्सेप्ट में यही डिफरेंस है। लुईस ने बताया था कि जिनके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं दैट इज वो आपके क्या होते हैं, वो आपके क्या होते हैं, बेसिक नेचर के होते हैं, मतलब कि लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को जो डोनेट करता है, और हमको पता है कि अमोनिया में नाइट्रोजन जो होता है वो क्या होता है, वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, मतलब कि लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, डोनेट करता है। डोनेट मतलब कि वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, है ना। लेकिन ये, अ, जो दूसरा कॉन्सेप्ट मतलब कि किसका, लुईस का कॉन्सेप्ट ये था। और स्वांटे ने क्या बताया है इसमें, स्वांटे ने कहा कि जैसे किसी कंपाउंड्स को लेते हैं उसका डिसोसिएशन करते हैं, डिसोसिएशन करने पर जब hydroxyl ion means O H O H minus देता है तो कंफर्मेशन हो गया, वो बेसिक नेचर का इंडिकेट कर रहा है। लेकिन क्या होता था, और जो एच प्लस देता है वो क्या है, वो एसिडिक नेचर को इंडिकेट कर रहा है। तो ये स्वांटे आर्हेनियस और लुईस के कॉन्सेप्ट में डिफरेंस क्या है, उन्होंने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स के बिहेव पे, बिहेव पर उन्होंने कॉन्सेप्ट तैयार किया और इन्होंने किसके बिहेव पर किया, hydroxyl ion and H plus ion के, means H plus that is acid और hydroxyl ion means O H minus क्या होगा आपका, बेसिक नेचर। ध्यान दीजिएगा आपके सिलेबस में एन एच थ्री आपका बेसिक नेचर शो करता है, बाकी जो ऑक्सीजन से जो, जो ऑक्साइड जो अदर होते हैं वो आपके न्यूट्रल्स एंड एसिडिक बिहेव पर काम करते हैं। अब बात करते हैं इसकी कंफर्मेशन की बात करेंगे तो हाइड्रोक्सिल आयन की वजह से ऐसा होता है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो अमोनिया गैस होती है, अमोनिया, अभी एक चीज़ यहाँ पर और बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है कि, अ, हमने भी एक फार्मूला स्टार्टिंग में लिखाया था आपको, आ, आप एग्जाम्स में लिख सकते हैं। कहने मतलब जैसे कहा गया था कि ammonium salt, ammonium salt plus में और क्या बताया गया था, बताइए आप लोग।
NaOH.
हाँ, N A O H, K O H and calcium hydroxide, इनमें से किसी का जिक्र बताया गया था। लेकिन ये चीज़ कहा गया था जो आपका एन ए ओ एच और जो सेकंड है आपका के ओ एच, ये आपका डेलिकेसेंट मीन्स ये जो है काफ़ी महंगा होता है, मतलब कि कॉस्टली जो होता है, इसलिए हम लोग चीप मीन्स कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसका यूज करते हैं अक्सर। कंफर्म हो गया ना। लेकिन अब हमने आपको फॉर्मूले में ये लिखाया था, हम लोग अमोनियम नाइट्रेट का यूज नहीं कर सकते हैं। अक्सर बोर्ड पेपर में ये क्वेश्चन अलग से पूछ लिया जाता है कि अमोनिया बनाने में क्या हम अमोनियम नाइट्रेट का यूज कर सकते हैं, तो हम लोग नहीं कर सकते। रीजन क्या है, ये रिएक्ट होने से मतलब कि ये पहले ही अपने आप को हीटिंग करके मतलब कि रिएक्शन बना लेता है। जैसे अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या जाता है लाल, N H four
N
N A O three ना, सो अमोनियम नाइट्रेट याद करो एन ओ थ्री माइनस है ना, N O three minus only one minus, तो इसलिए एन एच फोर और ये मतलब इस पर प्लस वन और इस पर माइनस वन, कंफर्म हो गया ना। तो ये चीज़ कंफर्म हो गया। अमोनियम नाइट्रेट, जब अमोनियम नाइट्रेट की बात आती थी क्या करता है, ये, ये हीटिंग करके तुरंत ही रिएक्शंस करके कुछ और प्रोडक्ट बना लेता है, मतलब कि नाइट्रोजन, इसमें डाई नाइट्रोजन भी बना सकता है, अदर भी प्रोडक्ट कोई बना सकता है। अदर प्रोडक्ट में क्या जाएगा, या एनओ करके टूटता है। मतलब ये जाहिर सी बात है कि अमोनियम नाइट्रेट का हम लोग यहाँ पर यूज नहीं कर सकते हैं, मतलब चीज़ कंफर्म नोट कर लीजिएगा। हम किसका यूज अक्सर करेंगे वहाँ पर, किसका यूज करेंगे लाल, अमोनियम N H four C L का ले लिया आपने, और यहाँ पर कैल्शियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोले तो इसको लाल स्लेक्ड लाइम है ना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ध्यान दीजिएगा। और दूसरी बात है कि अमोनिया जो होती है इसका जो होता है एक्वस सॉल्यूशन तैयार किया जाता है। अमोनिया जैसे आपने पढ़ा होगा बेटा कि अमोनिया जो होती है गैस होती है, है ना। अमोनिया जो होती है ये गैस होती है, इसको हम क्या करते हैं एक्वस सॉल्यूशन इसका तैयार किया करना होता है। क्या करेंगे इसका एक्वस सॉल्यूशन जब बनाना होता है तो देखिए एक्वस सॉल्यूशन दूसरी चीज़ है, बट ये जो है गैस दूसरी चीज़ है, तो दोनों को डिफरेंस कंडीशन में क्या करते हैं। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा, इसका भी आंसर भी दिया जाएगा, बताया जाएगा लेक्चर में। और दूसरी बात कि जो अमोनिया जो होती है इसको हम वायु के अधोमुखी विस्थापन द्वारा एकत्रित करते हैं। अधोमुखी विस्थापन द्वारा मतलब क्यों, क्योंकि जो अमोनिया गैस जो होती है ये वाटर में बहुत जल्दी से क्या हो जाती है, घुलनशील मीन्स डिजॉल्व बहुत जल्दी से ये घुल जाती है, तो इसलिए करते हैं। और इस अमोनिया जो होती है वाटर में बहुत जल्दी से घुल जाती है, इसलिए इसको क्या करते हैं कि अधोमुखी विस्थापन विधि द्वारा इसको एकत्रित करते हैं। और आपको ये चीज़ पता है कि टेस्टिंग में जब पॉइंट्स आया होगा अमोनिया के, जब अमोनिया आप लोगों ने बना के तैयार किया होगा लैब में, तो एक चीज़ बताया गया होगा बेटा वहाँ पर कि जो एन एच थ्री होता है, एन एच थ्री के कॉन्टेक्ट में जैसे सी एल जाएगा, अब ये देखिए क्या प्रोडक्ट बना रहा है यहाँ पर, ये N H four NH4Cl बनाएगा। मतलब कि अगर हम टेस्टिंग पॉइंट में यहाँ ले सकते हैं कि अगर हम अमोनिया जो है ये HCl से रिएक्ट करेगा यहाँ पर, तो HCl से रिएक्ट करेगा तो वहाँ पर अमोनियम क्लोराइड बना दे, मतलब कि अमोनियम क्लोराइड के एक वाइट से छल्ले जैसे, अ, मतलब कि है ना बेटा, वहाँ पर देखिए ऐसे ऐसे करके रोटेट करते हैं, है ना। मतलब कि जैसे अमोनिया जो गैस बन के तैयार होती है, अमोनिया गैस के कांटेक्ट में जैसे ही HCl से भीगी हुई छड़ आप लेके जाओगे, किसके कांटेक्ट में, NH3 के, तो ऐसे ही NH4Cl के क्या हैं, वो छल्ले निकलने लगते हैं, है ना। आप एक प्रकार से बोल सकते हैं टेस्टिंग पॉइंट, मतलब ये टेस्टिंग पॉइंट मतलब कि ये अमोनिया का टेस्ट, हम लोग इससे समझ जाते हैं कि ये चीज़ क्या है। नहीं तो हम लोग जानते हैं कि रेड लिटमस ब्लू कलर, है ना, लिटमस पेपर के थ्रू जब हम लोग कंफर्मेशन करते हैं तो यहाँ पर ये चीज़ कंफर्म हो गया। लेकिन कुछ ऐसी मीन्स से अधोमुखी विस्थापन विधि का मतलब ही होता है डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर। मीन्स क्या करते हैं, जैसे अधोमुखी, जैसे एक टेस्ट ट्यूब ये हो गई लाल, दूसरी टेस्ट ट्यूब ये हो गई, आ, इसका आधा मुख क्या कर दिया जाता है, ऐसे ढक दिया जाता है अमोनिया गैस को एब्जॉर्ब करने के लिए। तो इस प्रोसेसेज को ही बोलते हैं क्या, डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर, मतलब कि वायु के अधोमुखी विस्थापन विधि द्वारा अमोनिया गैस को एकत्रित किया जाता है एक टेस्ट ट्यूब से किसी दूसरे टेस्ट ट्यूब में। तो ये जो प्रोसेस है जो देखिए आधा मुख इसका ढक दिया जाता है, क्योंकि हमें पता है जैसे आप लोग, अ, जब अमोनिया गैस के बारे में बताया गया होगा तो कहा गया होगा एक टेस्ट ट्यूब हल्की ऐसे तिरछी कीजिएगा और ऐसे करके उसमें एब्जॉर्ब किया होगा आप लोगों ने। तो ये प्रोसेस मतलब कि अमोनिया गैस को एब्जॉर्ब करते हैं, लेकिन इसी कॉन्टेक्ट में अगर आप HCl से भीगी हुई छड़ ले जाते हैं, जैसे अब ये अमोनिया गैस निकल रही है, HCl से भीगी हुई छड़ इसके कॉन्टेक्ट में लेके जाओगे तो व्हाइट कलर के छल्ले निकलेंगे।
ये तो हुआ लेकिन पहले वाला नहीं है।
तो हो सकता ना बताया हो, लेकिन मेन पॉइंट्स होता है कि अमोनिया गैस को क्या करते हैं कि डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर के थ्रू हम लोग एब्जॉर्ब करते हैं, क्योंकि अमोनिया गैस क्या होती है वाटर में बहुत जल्दी से डिजॉल्व होने लगती है, तो इसको क्या करते हैं एकत्रित करना होता है। तो जब प्रेशर दिया जाता है एटमा मीन से एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर दिया जाता है, तो उससे जब क्या करती है गैस ऊपर की तरफ जाएगी तो ऊपर से एक ढक्कन टाइप का लगा दिया जाता है। हम जब डायग्राम इसका बनाएंगे तो आपको बताएंगे वहाँ पर। तो लेकिन ये एक, एक चीज़ माइंड में नोट, नोट कर लीजिएगा, अलग से जो क्वेश्चन इसका आता है कि अमोनिया को किस विधि द्वारा एकत्रित करते हैं या कौन सा प्रोसेस, तो बोलेंगे डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर, या लिखेंगे आप अमोनिया को वायु के अधोमुखी विस्थापन विधि द्वारा एकत्रित किया जाता है। ये पॉइंट समझ में आ गया। लेकिन एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा लाल, अमोनिया ओनली अमोनिया पढ़ लेना मीन्स कहने मतलब अमोनिया गैस है, लेकिन एक्वस सॉल्यूशंस ऑफ अमोनिया कैसे तैयार करते हैं, सारे पॉइंट्स हम लोग पढ़ेंगे। दूसरी बात यह है कि आप लोग अमोनिया जैसे कि लिक्विड फॉर्म में एक्वस से सॉल्यूशंस क्या होते हैं ये भी हम बताएंगे। एक्वस सॉल्यूशन मतलब जैसे आप लोग अमोनिया है तो उसमें क्या करोगे, वाटर को डिजॉल्व करोगे ना, तो वाटर को जब उसमें दोनों मिलाओगे that is aqueous solutions of अमोनिया, है ना, मतलब कि अमोनिया का जलीय विलयन। लेकिन ये कैसे क्या होता है ये भी हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन हाँ, दूसरी बात, अमोनिया गैस में जो इसको डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर के थ्रू वायु के अधोमुखी विस्थापन विधि द्वारा इसको एकत्रित तो कर लिया जाता है, लेकिन होता क्या है, इसमें नमी प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होती है लाल? इसमें अमोनिया गैस में जो है नमी प्रेजेंट होती है, और हमको नमी प्रेजेंट होती है तो हम लोगों को पहले से ही पता है कि जो एन एच थ्री जो होता है, एन एच थ्री जो होता है वो क्या, क्या हुआ लाल, ध्यान रखो लाल, है ना। तो अमोनिया गैस जो होती है वो बेसिक नेचर का होता है, और बेसिक नेचर में अगर कोई एसिडिक जाएगा तो जाहिर सी बात है रिएक्ट हो सकता है। मतलब ये जो एन एच थ्री की बात आती है, एन एच थ्री, अब इस एन एच थ्री में क्या है, इसमें नमी प्रेजेंट है, क्योंकि जाहिर सी बात जब हम लोग इसकी रिएक्शन कौन सी थी आपकी, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और ये N H four C L करके, तो आप यहाँ पर रिएक्शन क्या कराते थे, प्रोडक्ट क्या बन के तैयार होता था आपका एन एच थ्री और प्लस में C A C L two, और क्या हो जाता, क्या रिलीज होगा वहाँ पर, टू एच टू, यही होता था ना।
Ammonia calcium two H two
मतलब कि ये बैलेंस तो नहीं है ना, बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे यहाँ पर टू लगा देंगे, तो टू लगा देंगे तो सी ए सी एल टू हो जाएगा, टू एन एच थ्री हो जाएगा, प्लस आपका एच टू जितने भी रिलीज कर देना, ठीक है ना। तो वहाँ पर आपने देखा होगा बेटा कि इसके साथ एच टू के साथ, मतलब कि अमोनिया के साथ साथ में क्या है, वाटर। मतलब जब आप अमोनिया जब बनाते हो तो इसके साथ में क्या प्रेजेंट होता है लाल, वाटर भी। मतलब कि अमोनिया, शुष्क अमोनिया, ड्राई अमोनिया बनाने के लिए क्या करते हैं, मतलब अमोनिया में जो नमी प्रेजेंट होती है उस नमी को दूर करने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, क्विक लाइम का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, क्विक लाइम बोले तो कैल्शियम ऑक्साइड का यूज करते हैं। किसका करते हैं लाल, कैल्शियम ऑक्साइड। फॉर्मूला क्या होता है लाल, C A O, calcium oxide, calcium oxide के यूज करते हैं। यहीं से आप एक क्वेश्चन और बन के आ रहा है बोर्ड पेपर में, यहीं से क्वेश्चन एक और बन के आता है कि जो अमोनिया में जो नमी प्रेजेंट है उस नमी को दूर करने के लिए, मतलब अमोनिया को ड्राई करने के लिए हम लोग calcium oxide means quick lime का यूज क्यों करते हैं, हम लोग फास्फोरस पेंटा ऑक्साइड या सल्फ्यूरिक एसिड का यूज क्यों नहीं करते हैं, है ना। मतलब ये जो अमोनिया है लाल, इस अमोनिया में जो हमारी नमी प्रेजेंट है, इस नमी को दूर करने के लिए हमने कैल्शियम ऑक्साइड का यूज किया, लेकिन हम किसका यूज नहीं, नहीं किया, phosphorus pentaoxide P two O five और एच टू एस ओ फोर, इनका यूज हमने नहीं किया। क्यों नहीं किया, इसके पीछे रीजन क्या है। अब रीजन सुनो इसका लाल, माइंड में एक चीज़ सेट कर लीजिएगा कि अमोनिया जो हम लोग बनाते हैं लैब में, तो उसमें क्या करते हैं, उसमें कोई नमी प्रेजेंट होती है, तो उस नमी को दूर करने के लिए हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड का यूज करते हैं, ना कि ना कि फास्फोरस पेंटा ऑक्साइड और सल्फ्रिक एसिड का यूज करते हैं। अब देखो रीजन क्या है, आप लोग छोटे पर भी पढ़े होंगे मेटालिक के, जब कोई मेटल ऑक्सीजन से जुड़ेगा तो किस नेचर का जाएगा, और नॉन मेटल जब किसी ऑक्सीजन से जुड़ेगा तो किस नेचर का जाता है, बेसिक एंड एसिडिक नेचर में जाता है, ध्यान रखिएगा। तो हमने देखा बेटा यहाँ पर ये जो ऑक्सीजन है, ध्यान दीजिएगा, मतलब एक calcium oxide, calcium oxide mind में सेट कीजिएगा, बढ़िया ट्रिक है लाल, कि हमने कहा कि metal plus oxygen that is आपका बेसिक नेचर इंडिकेट कर रहा है। लेकिन अगर बात करते हैं किसकी, कि नॉन मेटल अगर ऑक्सीजन से जुड़ता है तो वो कौन सा जाएगा, एसिडिक नेचर को इंडिकेट कर रहा है। बात को समझना कैसे लाल, जैसे carbon dioxide, sulphur dioxide, oxide, oxide, oxygen और carbon, carbon non metal react कर रहे हैं एसिडिक नेचर। मतलब ये अब जाहिर सी बात है, आप जैसे एक आयरन है, ये भी एक आयरन है, दोनों आपस में अट्रैक्शंस नहीं होगा, क्लियर, लेकिन अपोजिट होंगे तो क्या होगा, अट्रैक्शंस बढ़ेगा। स्वाभाविक वैसे ही एसिड, दो एसिड हैं, एसिड टू एसिड के बीच में अट्रैक्शन कैसे होगा लाल, base alkali, alkali to alkali के बीच में क्या अट्रैक्शंस होगा, नहीं होगा। मतलब ये जो कैल्शियम फास्फोरस पेंटाऑक्साइड और सल, मैं आपकी लैंग्वेज में समझाने का प्रयास करूँगा, समझ में आ जाए। मतलब बेटा कि जो फास्फोरस पेंटाऑक्साइड और सल्फ्रिक एसिड है, ये दोनों क्या है लाल, ये दोनों एसिड हैं, क्लियर, और ये दोनों एसिड हैं, लेकिन अमोनिया क्या है लाल, ये बेसिक नेचर का है। तो भाई अगर एक बेसिक है दूसरा क्या है, एसिड है, तो जाहिर सी बात हमने छोटे पर पढ़ा था लाल, क्या मतलब बताया गया था कि acid plus base give salt form में सॉल्ट, अब सेंस लगाओ लाल, और सॉल्ट प्लस वाटर, भाई जब एक एसिड है, एक बेस पहले से ही है, उसको अगर एसिड मिल जाएगा तो क्या करेगा, वो नमी थोड़ी दूर करेगा, वो सॉल्ट बना लेगा। जैसे आप किसी से, जैसे आप फ्रेंड सर्किल में आप लोग हो, तो जैसे किसी से कोई भूखा व्यक्ति परेशान आत्मा भटक रहा हो, है ना, क्यों भैया, हे लाल क्या हुआ लाल, है ना, तो जैसे कि कोई भूखा व्यक्ति है तो आप उससे कह दो कि लो मुझसे इतने पैसे ले लो, जाके ये चीज़ ले आओ, तो पहले तो जाएगा वो खरीदेगा, तो पहले समझ गए ना, वो अपनी सेवा करेगा, फिर जो बचेगा शेष वो आपके पास लेके आएगा। तो पहली बार गलती करोगे बट दोबारा नहीं करोगे, मतलब दोबारा फिर आप उसको नहीं दोगे, है ना, क्योंकि वो अपने ऊपर यूज कर ले रहा है। सेम वही चीज़ यहाँ पर हो रही है कि अमोनिया ने पहले फास्फोरस पेंटाऑक्साइड के साथ क्या कर लेंगे, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड को बुलाया, और जैसे ही दोनों मतलब कि, और बुलाया अमोनिया ने किस लिए कि मीन्स इसमें जो नमी प्रेजेंट है उसको दूर कर लिया जाए, लेकिन उस फास्फोरस पेंटाऑक्साइड ने अमोनिया से क्या कर लिया, रिएक्शन कर लिया। नमी तो दूर की बात है दूर करने की, लेकिन उसने उससे क्या कर लिया, रिएक्शन कर लिया। और रिएक्शन क्यों कर लिया, क्योंकि ये बेसिक है, वो क्या है, एसिडिक नेचर है। और ये अब फिर एक्सपेरिमेंट किया, इस अमोनिया ने सल्फ्रिक एसिड के साथ किया, सल्फ्रिक एसिड ने भी यही किया, क्या कि उसने भी रिएक्शन कर लिया, अमोनियम सल्फेट बना लिया। इसके पीछे रीजन क्या है? रीजन यही है लाल कि अगर एक बेसिक है नेचर का है, दूसरा एसिडिक नेचर का है, तो दोनों रिएक्शन करेंगे तो सॉल्ट बनेगा। लेकिन अब यहाँ पर तीसरा जो एक्सपेरिमेंट अमोनिया ने किया, calcium oxide, calcium oxide that is basic nature, ammonia basic nature, दोनों किस नेचर के हैं? Basic nature. अब ये दोनों रिएक्शन नहीं करेंगे। अब अमोनिया का टारगेट क्या था कि मुझमें जो नमी है उसको, उसको दूर करने के लिए। अब कैल्शियम ऑक्साइड वही वर्क करेगा। क्या करे, क्या करेगा ये? कैल्शियम ऑक्साइड जो अमोनिया में नमी है उसको दूर कर देगा। इस प्रकार से जो अमोनिया में जो नमी प्रेजेंट होती है उस नमी को दूर करने के लिए हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड का यूज करते हैं, ना कि, ना कि फास्फोरस पेंटाऑक्साइड और ना ही सल्फ्रिक एसिड का यूज करते। क्यों?
क्योंकि एसिटिक एसिड
हाँ शुभम लाल बताओ, हम लोग फास्फोरस पेंटाऑक्साइड और सल्फ्रिक एसिड का यूज क्यों नहीं करते हैं अमोनिया में प्रेजेंट नमी को दूर करने के लिए?
क्योंकि ये
हाँ बोलो।
बेसिक नेचर के।
हाँ साहिल बताओ लाल, फुरकान, आशुतोष, अनिकेत, हम्म हाँ एसिडिक सही बताया है ना, मतलब कि जाहिर सी बात दोनों का नेचर अगर डिफरेंस होगा तो जाहिर सी बात है माइट।
होते हैं इसलिए एसिडिक नेचर।
क्यों भैया पांडे क्या होगा, ये जो कैल्शियम, जो अमोनिया में जो नमी प्रेजेंट होती है उस नमी को दूर करने के लिए कैल्शियम ऑक्साइड का ही यूज क्यों करते हैं, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड सल्फ्रिक एसिड का यूज क्यों नहीं करते हैं?
सर क्योंकि वो एसिडिक है।
वो एसिडिक नेचर के मेन पॉइंट से वो क्या है, एसिडिक नेचर के हैं। आगे बात समझ क्यों भैया एस्यूबेट। हाँ बताओ लाल।
सर कैसे पहचानेंगे इसमें नमी है अमोनिया में?
हाँ अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। देखो लाल, ये जो अमोनिया जो होती है, आप ध्यान देना, बढ़िया क्वेश्चन से। जैसे जब आप लैब में इसको बना के तैयार करते हो बेटा, हे सब लोग सीरियस होके देखो, समझ लो फिर, अमोनिया गैस जब बन के तैयार होती है तो उसके साथ में NH3 के साथ साथ में H2O भी होता है, NH3 के साथ साथ में H2O भी प्रेजेंट होता है वो, और H2O किस फॉर्म में होता है, ये वेपर मीन्स वाष्प के रूप में। तो अमोनिया जो होता है, हाँ भाप भैया वही <laughs> तो अमोनिया जो, ये देखो हम ये नहीं कहते हैं आप लोग जो है पढ़ने में अच्छे हो, इसमें कोई दो राय नहीं हो, इसमें कोई बटिप की बात नहीं है। और स्टूडेंट लाइफ है, स्टूडेंट लाइफ में आप भी स्टूडेंट हम भी स्टूडेंट्स, आप भी सीखते हो, आप लो लेवल के, मैं हायर लेवल, डिफरेंस इतना है, है ना। इसलिए आपकी बातों को मैं निगेटिव इतना नहीं लेता हूँ, लेकिन फिर भी पढ़ो जरूर। क्यों भैया, अपनी अपनी लैंग्वेज है, आप इतनी सेवा, आप इतना स्ट्रगल कर रहे हो, हाँ अपने आप अपना मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट इतना अच्छा किए हो, यही अब समझदारी है। चलिए अच्छा, तो ये बात समझ में आ गई सब लोगों को ना कि अमोनिया के साथ साथ में H2O भी प्रेजेंट होता है, ठीक है, वेपर फॉर्म में, तो इसलिए उसको हम दूर करने के लिए क्या करते हैं, डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर मेथड से और कैल्शियम ऑक्साइड के थ्रू उसको हम ड्राई कर लेते हैं। आ गई बात समझ में। अच्छा एक बात और नोटिस करना लाल, ये तो चलो हो गई आपस की बातें, हम लोग समझ लिए। क्या हुआ लाल, मन लग रहा नहीं लग रहा है? नहीं, पूछना स्वाभाविक सी बात है, chemistry सब्जेक्ट ही ऐसा होता है, हैं? भैया को देखो इनका मेल्टिंग पॉइंट बिल्कुल लो हो गया था, अब ठीक हो लाल? हाँ तब ठीक है। <laughs> चलो अच्छा ध्यान देते बेटा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, माइंड में एक चीज़ नोट कर लीजिएगा, जो सीरियस सीरियस होकर। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देते हैं, मेटल प्लस ऑक्साइड, तो ये सॉल्ट फॉर्म में बेसिक नेचर का होगा। फिर क्या होगा, ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा, non metal plus oxide that is acidic nature, acidic nature. अगर नहीं दिख रहा है मैं यहां लिख दे रहा हूं, यहां दिख रहा है, चलिए मेटल प्लस ऑक्साइड,
नहीं दिख रहा।
सर नहीं आ रहा है।
लाइट पड़ रही है।
लाइट की वजह से है।
हाँ हाँ सही है।
अब
नहीं अभी भी ये वाली जलाई वो बंद कर दी। हाँ सही है।
अब ठीक है, देखिए मेटल प्लस ऑक्साइड ये किस नेचर में जाएगा लाल, ये बेसिक नेचर में जाएगा।
क्लियर है।
दूसरा पॉइंट, ये पहला पॉइंट हो गया लाल। दूसरा पॉइंट देखिए लाल, नॉन मेटल, नॉन मेटल और प्लस ऑक्सीजन, तो ये क्या बनाएगा लाल, ये ये एसिडिक नेचर का शो करेगा। अब देखो यहां पर कैसे हम पहचानेंगे, कैल्शियम क्या है, मेटल, ऑक्सीजन जुड़ गया तो सेंस लगा लो बेसिक नेचर।
वैसे
क्लियर। ये बढ़िया ट्रिक है कि मेटल के साथ ऑक्सीजन जा रहा है तो बेसिक नेचर, और अगर नॉन मेटल के साथ जा रहा है एसिडिक नेचर।
बेसिक एसिड।
लेकिन रेयर कंडीशंस में यहाँ पर देख लेना, ये सारे पॉइंट समझ आ गए। फास्फोरस हो गया है, क्लियर। अब देखिए एक चीज़ ऐसे ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन यहाँ से एक नंबर में ये आ सकता है कि अमोनिया को किस विधि द्वारा एकत्रित किया जाता है, तो आप क्या बोलेंगे, अमोनिया को
हाथों की विस्थापन।
किस विधि द्वारा,
हाथों की विस्थापन।
अधोमुखी, अधोमुखी विस्थापन विधि द्वारा, है ना, डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट एयर के थ्रू हम क्या करते हैं, वायु की अधोमुखी, अधोमुखी, अधो, अधो मतलब आधा मुख ढक दिया जाता है, अधोमुखी विस्थापन विधि द्वारा इसको हम क्या करते हैं, एकत्रित कर लेते हैं। ये पॉइंट समझ में आ गया सभी लोगों को, क्लियर हो गया। तो इसमें हम आपसे कुछ दो चार छः क्वेश्चंस आप लोगों से पूछेंगे, है ना। तो और बाकी इस लेक्चर में जो इंपॉर्टेंस मीन्स इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज, ज़बरदस्त केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं और स्वांटे आर्हेनियस के बिहेव पर कौन-कौन सी होती हैं, ये सारी चीज़ें और इससे अमोनिया पॉइंट्स को इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज के साथ कल मैं इस लेक्चर को कंप्लीट कर दूंगा, मीन्स ये कंप्लीट हो जाएगा हम लोगों का। आज हम अपने कुछ प्रिय विद्यार्थियों से कुछ क्वेश्चन पुटअप करेंगे ऑनलाइन के माध्यम से, और हमारे सभी प्यारे से स्टूडेंट किस प्रकार से तैयारी, किस प्रकार की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चलिए अच्छा देखते हैं, है ना। चलिए ठीक, प्री बोर्ड चल रहा है, हमारे भैया बताए प्री बोर्ड चल रहा है, मतलब और अच्छी तैयारी चल रही है, है ना।
प्री बोर्ड का मतलब कि जब हमारे यूपी बोर्ड वाले जो होते हैं ये तभी पढ़ते हैं जब बोर्ड आता है या प्री बोर्ड आता है। तो चलिए, अच्छा अच्छी बात है, आपने बता दिया प्री बोर्ड चल रहा है, आप बढ़िया और अच्छी तैयारी, आपसे और अच्छे क्वेश्चन पूछूंगे। हाँ, हिंदी से भी कुछ पूछेंगे लाल, परेशान मत हो। चलिए अच्छा स्टार्ट करते हैं। किससे स्टार्ट करते हैं भाई? हमारे जो है स्टूडेंट से। देखिए इसमें बट if नहीं, इसमें सीरियस शालीनता के साथ आप देंगे, है ना। हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चंस पूछेंगे आप लोगों से। चलिए भैया हमारे क्या बताएंगे, क्या नाम है? दे, क्या नाम बेटा? देवेंद्र, देवेंद्र वर्मा जी बताएंगे। बताइए बेटा देवेंद्र, क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, आ जाइए। हाँ हाँ बिल्कुल, हम इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, केवल पाँच मिनट। आप बिल्कुल सीरियस होके जो है तो प्रयास करते हैं। इसमें देवेंद्र वर्मा जी हैं, हम और अनिकेत हैं और अनुपम हैं और पल्लवी और पांडे, सभी लोग हमारे होनहार छात्र छात्राएं हैं। चलिए इन लोगों का थोड़ा बीपी हाई लो वाली प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, हम इनकी तरफ कैमरा करते हैं और इनसे क्वेश्चन पुटअप करते हैं। रिलैक्स माइंड में, रिलैक्स माइंड में हम लोग क्वेश्चन पूछते हैं ना। चलिए अच्छा ध्यान देते हैं। आप HN unique the vision chemistry वाले चैनल से जुड़े हैं, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करके पेपर कलम लेके आप लोग कंटिन्यूअस स्टडी किया करते आए हैं। इस अमोनिया के बारे में जो अदर शेष लेक्चर्स में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, विधिवत अच्छे से और पढ़ेंगे किस प्रकार का कैसा क्या बिहेव करता है। आइए हम अपने कुछ प्यारे से विद्यार्थियों से कुछ क्वेश्चन पुटअप करते हैं, जिसमें से जिक्र करते हैं। चलिए हम जिक्र कर रहे हैं अपने कुछ प्यारे से विद्यार्थियों के साथ में। तो ये लो बेटा पकड़ो, ये हमारे जो है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने प्यारे से स्टूडेंट्स के साथ में क्वेश्चन पुटअप कर रहे हैं। तो सभी लोग क्वेश्चन का जिक्र करेंगे। पल्लवी जी, ये बताइए, आपने जो है अब तक जो है जो भी ओसी chemistry में आपने स्टडीज किया है, तो किस प्रकार के क्वेश्चन जो है इसमें से किसी को क्वेश्चन जो है सभी के साथ पुटअप किए जाएंगे। पल्लवी जी बताइए।
सर पूछिए।
हाँ, इसमें क्वेश्चन किस टाइप के थे? क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला क्या होता है? C S C L three होता है।
Yes sir.
और कार्बन टेट्राक्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है पल्लवी जी?
Sir
C C L four. अब चल सभी लोग आ, मुझे लाइए, मैं कंफर्मेशन करता हूँ। इसमें से कुछ हमारे स्टूडेंट, क्या नाम है, शुभम, बताइए लाल, कार्बन टेट्राक्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है? Carbon tetrachloride C C L four. Carbon tetrachloride का यूज किस लिए किया जाता है? हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनका जो है, लेकिन आप लोग बताएंगे। बताइए लाल।
फुरकान, कार्बन टेट्राक्लोराइड का उपयोग किस लिए किया जाता है? फ्रेयॉन्स और इसमें फॉर्मूला क्या है इसको फ्रेयॉन ट्वेल्व भी क्या होता है लाल? आ, कुछ स्टूडेंट से अदर क्लास से दे रहे हैं क्वेश्चन का आंसर। चलिए, कार्बन टेट्राक्लोराइड किस प्रकार का ट्राई हेलो, किस प्रकार का हेलोएल्केन होता है? देवेंद्र लाल। ट्राई होता है, मोनो होता है, डाई होता है, ट्राई होता है, टेट्रा होता है। टेट्रा होता है, टेट्रा होता है, कार्बन टेट्रा है ना। Halogen depend of halogen number है ना, हालोजन्स नंबर। पांडे ये बताइए, जो लकड़ी के भंजक आसवन द्वारा जब आप लोगों ने मेथिल अल्कोहल का निर्माण किया था उसमें किस प्रकार की लेयर थी? दो लेयर कोई थी, मतलब उसमें एक, हाँ पायरोलिग्नियस क्या था? पर ये देखिए, ये हमारे इतने अच्छे स्टूडेंट्स हैं, क्वेश्चन का आंसर कितना बढ़िया दे रहे हैं। बस यही उम्मीद है कि कंटिन्यूस करते रहें। और शिव बेटा ये बताओ, इसमें आपका कार्बोक्सिलिक एसिड से संबंधित कोई एक कंपाउंड बताइए। कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड और कार्बोक्सिलिक ग्रुप में अंतर क्या है? कार्बोक्सिलिक, बैठ जाओ बेटा, आ जाओ। कार्बोक्सिलिक ग्रुप का बताइए शुभम लाल। कार्बोक्सिलिक ग्रुप, हाँ सी ओ एच और सी एच सी ओ एच, हाँ सही बता रहे हैं। मतलब कि कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या होता है जिसमें आपका हाइड्रोजन नंबर नहीं जुड़े होते हैं या कोई ग्रुप नहीं जुड़ा होता है, और जैसे ही जुड़ेगा तैसे वो अपने फॉर्म को ग्रुप से एसिड में कन्वर्ट कर लेगा। क्लियर? और ये एथनोइक एसिड, एथनोइक एसिड का फॉर्मूला साहिल क्या होता है? एथनोइक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? हाँ क्या होता है? हाँ हाँ C S three C O H, C S three C O H, acetic acid. Acetic acid का I P S C name अभी आ, क्या बताया गया था? Ethanoic acid. Viable to viable क्या एक साथ रह सकते हैं? इसको बेटा थोड़ा साइड में करो स्टैंड। क्या वाइबल टू वाइबल एक साथ रह सकते हैं बेटा? लो आप बोलो बेटा, नहीं नहीं पकड़ो। क्या एक साथ रह सकते हैं?
नो सर.
है ना? अब सभी से क्वेश्चंस नहीं, कॉमन क्वेश्चंस नहीं, जिससे पूछेंगे वही बताएंगे। क्या एक साथ रह सकते हैं लाल?
नो सर, क्योंकि वाइबल टू वाइबल।
क्यों? हाँ, वाइबल टोटल कितने होते हैं अनिकेत? दीजिए मैं
फाइव।
फाइव। कौन कौन से होते हैं लाल?
ए आई ओ
हाँ,
ए आई
ए आई ओ यू है ना?
यस सर, भूल गए, कंफ्यूजन कंफ्यूजन।
कोई बात नहीं, ए भैया
A E I O U.
ये हमारे कोचिंग के होनहार स्टूडेंट्स हैं।
जी सर बताएं।
हाँ, तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप का बेटा फार्मूला क्या होता है?
सी ओ ओ एच।
कार्बोक्सिलिक ग्रुप का कार्बोक्सिलिक ग्रुप का।
C O O H.
हम्म। अच्छा, इसमें जो फॉर्मिक एसिड का बेटा फॉर्मूला क्या होता है?
फॉर्मिक एसिड का H H C H.
S C O H होता है ना।
Yes sir.
चलिए अच्छा ठीक है, जबरदस्त प्रयास रहा हमारे कोचिंग के कुछ होनहार स्टूडेंट के द्वारा। तो चलिए ठीक है, अच्छी बात है। इसी के साथ मैं नेक्स्ट लेक्चर में इंपॉर्टेंट तरफ बढ़ेंगे। तो बेस्ट ऑफ लक, आप लोग ऐसे तैयारी करते रहिए। कुछ।